हेलो नमस्कार, मैं ओम प्रकाश सांड टीम CLC Sikar से। तो I hope आपका पेपर अच्छा हुआ होगा। तो देखो सेकंड लास्ट डीसीएम है, डीसीएम 41 आउट ऑफ 42, और आज था केमिकल काइनेटिक्स और इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का। तो I hope आपका अच्छा हुआ होगा। तो क्वेश्चन नंबर देखो फर्स्ट क्या है, which of the following statement is correct about the electrolysis of aqueous solution of zinc nitrate using by inert electrolyte। यानी आपको क्या करना है, इनर्ट इलेक्ट्रोड का यूज करना है। जैसे प्लेटिनम है, कार्बन ग्रेफाइट है। तो जैसे एक्वस सॉल्यूशन है तो इसके अंदर कौन कौन से आयन आएंगे, Z N plus two ion होगा, नाइट्रेट आयन होगा, और वाटर के आयन में होंगे H plus और OH माइनस आयन होगा। अब देखो आपको डिस्चार्ज पोटेंशियल पता होना चाहिए कि इनमें डिस्चार्ज पोटेंशियल किसका कम है, H plus आयन का डिस्चार्ज पोटेंशियल कम है, Zn plus two का डिस्चार्ज पोटेंशियल क्या है, ज्यादा हो रहा है। तो जिसका डिस्चार्ज पोटेंशियल कम होगा वो गैस क्या होगी, कैथोड पे जाके डिपॉजिट होगी। तो यहां से कौन सी गैस डिपॉजिट होगी, H2 gas deposit होगी, और यहाँ पे OH माइनस आयन और नाइट्रेट आयन में किसका डिस्चार्ज पोटेंशियल कम है, OH माइनस आयन का। तो यहां से कौन सी गैस रिलीज होगी, ऑक्सीजन गैस रिलीज होगी। तो ये तो आपको कहां पे मिलेगी, एट एनोड पे मिलेगी, और ये कहां पे मिलेगी, एट कैथोड पे मिलेगी। ठीक है, तो कैथोड पे H2 gas release होगी और एनोड पे O2 gas release होगी। तो option number second is correct. Next question, question number second, volume of oxygen gas liberate at anode at STP in the electrolysis of aqueous solution of copper sulfate when 2 ampere current is passed for 8 minutes. ये आपको करंट कितनी दे रखी है, 2 एम्पियर दे रखी है। 2 एम्पियर आपको क्या दे रखी है, करंट दे रखी है, और टाइम कितना दे रखा है, 8 मिनट। तो 8 मिनट को आप किस में कन्वर्ट करो, सेकंड में हो रहा है। तो फोर्टी फोर एट्टी सेकंड आपके पास क्या आ जाएगा, टाइम आ जाएगा। ठीक है, तो एनोड से मुक्त होने वाली ऑक्सीजन गैस का आपको वॉल्यूम पूछा है एट एसटीपी। तो according to first law of Faraday, W upon E equal to I into T upon nine six five double zero equal to oxygen gas का वॉल्यूम एट एसटीपी, और इसका इक्विवेलेंट वॉल्यूम कितना होता है ऑक्सीजन का, 5.6 लीटर होता है। ठीक है, अब देखो आपको कितना दे रखा है, करंट दे रखा है 2 एम्पियर, टाइम कितना दे रखा है 480।
अपॉन नीचे क्या आएगा nine six double zero is equal to V oxygen gas का वॉल्यूम आपसे एस टी पी पे पूछा है और ऑक्सीजन गैस का एन टी पी पर वॉल्यूम कितना होता है 5.6 लीटर। तो इसको कैंसिल आउट करो, ये इससे क्या हो गया कैंसिल आउट हो गया, ये हो गया 96। तो जो ऑक्सीजन गैस का वॉल्यूम आएगा वो क्या आएगा 5.6 इंटू टू अपॉन कितना आएगा इंटू 48 अपॉन 9650, और इसको सोल्व करोगे तो इसका आंसर आएगा आपके पास 0.056 लीटर। यानी करेक्ट ऑप्शन कौन सा है, थर्ड है। नेक्स्ट क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन देखो क्या है, कंडक्टिविटी ऑफ NaCl, HCl और सोडियम एसीटेट आर 126.4, 425.9 एंड 91.0। ये यूनिट दे रखी है। कंडक्टिविटी ऑफ एसिडिक एसिड की आपको कंडक्टिविटी पूछी है और ठीक है, तो इसके अंदर कौन सा रूल फॉलो होगा, कोलराउश रूल फॉलो होगा। तो आपको लेमडा एम इनफाइनाइट आपको किसकी कंडक्टिविटी कैलकुलेट करनी है, एसिडिक एसिड की, और वे किसके बराबर होगी, lambda M infinite acetate ion plus lambda M infinite H plus ion और, ठीक है। तो इनको आप क्या करोगे, ये कैसे आ सकते हैं आपके पास, यानी इसकी कंडक्टिविटी और इसकी कंडक्टिविटी को आपको क्या करना पड़ेगा, ऐड करना पड़ेगा, और NaCl की कंडक्टिविटी को आपको क्या करना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा। तो आप ऐड करोगे एसिटेट आयन यहाँ से मिलेगा, इसके साथ आप ऐड करोगे यानी कि 91 प्लस 425.9 माइनस कितना आ जाएगा 126.4, इसको सोल्व करोगे तो आएगा 390.5 आ जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, first option is correct. Next question, next question number 4, how many Faraday are required to reduce 1 mole of MnO4 minus 2 Mn plus 2, यानी MnO4 minus 1 को रिड्यूस करना आपको किसमें, Mn plus 2 में। तो देखो बच्चों आपको इसका रिडक्शन में ट्रांसफर इलेक्ट्रॉन देखना है, तो यहाँ पे मैंगनीज का ऑक्सीडेशन नंबर कितना है, प्लस सेवन, तो ये कितने इलेक्ट्रॉन गेन करेगा, 5 इलेक्ट्रॉन को गेन करेगा, और इसका मोल कितना दे रखा है, 1 मोल दे रखा है इसका। तो ग्राम इक्विवेलेंट जितने होंगे उतने ही क्या होंगे, फैराडे की रिक्वायरमेंट होगी।
तो एक मोल दे रखा है, नंबर ऑफ ट्रांसफर इलेक्ट्रॉन कितने, फाइव, तो कितने फैराडे की रिक्वायरमेंट होगी, फाइव फैराडे की रिक्वायरमेंट होगी। Fourth option is correct. Next question, question number five, In passing three Faraday electricity through the three electrolytic cell connected in series containing Ag plus, copper plus two and Al plus three and respectively, the molar ratio in the three metal ion are deposit at electrode is respectively. यानी इसके अंदर क्या किया है, तीनों को सीरीज में कनेक्ट किया है, यानी फैराडे का क्या सेकंड लॉ लागू होगा, तो ग्राम इक्विवेलेंट इक्वल टू क्या होगा, मोल इनटू वैलेंसी फैक्टर, और सबका वैलेंसी फैक्टर आपको पता है, चार्ज ऊपर दे रखा वही क्या होगा, आयनों का वैलेंसी फैक्टर होगा। तो ग्राम इक्विवेलेंट सब में क्या किया है, तीन फैराडे इलेक्ट्रिसिटी पास किया हो रहा है, यानी कि जितने ग्राम इक्विवेलेंट होंगे उतने फैराडे होंगे, तो तीनों में क्या किया, तीन फैराडे, इसका भी तीन फैराडे, तीनों एन का आप क्या ले लो, तीन फैराडे के लो, तो तीनों का ग्राम इक्विवेलेंट क्या आ जाएगा, वन वन हो जाएगा, one gram equivalent ratio one gram equivalent ratio one gram equivalent. Simplify करोगे तो, तो ग्राम इक्विवेलेंट का आपके पास रेशियो आ गया, सबका one ratio one ratio one आ गया, तो मोल का रेशियो क्या होगा, तो मोल का रेशियो होगा, अब देखो आप एन फैक्टर से आपको डिवाइड करना पड़ेगा, तो पहले का एन फैक्टर कितना है वन, तो one ratio one ratio gram equivalent one, N factor क्या है कॉपर प्लस टू का two, ratio one upon A L plus three का एन फैक्टर कितना है थ्री, तो इसको और सिंप्लीफाई करोगे तो six ratio three ratio two आ जाएगा। It means third option is correct. Next question, हाँ क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है, in H two two fuel cell the reaction occurring at cathode, यानी कैथोड पे कौन सी रिएक्शन होगी, तो आपको सेल रिएक्शन याद रखनी है। और तो कैथोड पे आप रिएक्शन देखोगे तो ये रिएक्शन कहाँ पे होगी, कैथोड पे होगी। और next question seven number question क्या है, cell reaction of electrochemical cell will be spontaneous. Spontaneous process के लिए डेल्टा जी क्या होगा, नेगेटिव होगा। और, और हम जानते हैं डेल्टा जी बराबर क्या होता है, माइनस का एन एफ ई सेल, क्या होता है, माइनस का एन एफ ई सेल। तो ये नेगेटिव होने के लिए ई सेल का पॉजिटिव होना बहुत जरूरी है। तो स्पॉन्टेनियस के लिए डेल्टा जी नेगेटिव और ई सेल क्या हो गया, ई सेल हो गया आपका पॉजिटिव हो गया। और के इक्विलिब्रियम क्या होगा, डेल्टा जी नेगेटिव होने के लिए के इक्विलिब्रियम का एक से ज्यादा होना बहुत जरूरी है, इसका मतलब second option is correct. Next question, एट नंबर है, some electrode potential are given, सबके इलेक्ट्रोड पोटेंशियल आपको दे रखे हैं। मोस्ट रिएक्टिव मेटल्स हो रहे हैं, और आपको पता है कि इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज के अंदर टॉप टू बॉटम जाओगे तो मेटल्स की रिएक्टिविटी क्या होगी, डिक्रीज होगी, और नॉन मेटल्स की रिएक्टिविटी क्या होगी, इंक्रीज होगी। तो मेटल्स की रिएक्टिविटी सबसे अत्यधिक किसकी है और तो आपको पता है जो टॉप पे मेटल्स है उसकी रिएक्टिविटी सबसे ज्यादा होगी। तो इसमें टॉप पे मेटल कौन सी होगी, जिंक और है, क्योंकि इसका स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल सबसे कम है, यानी आप बोल सकते हो स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल इसका सबसे ज्यादा है, तो वो रिएक्टिव सबसे ज्यादा होगी। तो यहाँ पे कौन सा आएगा, जिंक आएगा। Next question number nine, which of the following relation is correct, कौन सा रिलेशन करेक्ट है? और एफिशिएंसी बिल्कुल सही है, delta G equal to minus का एन एफ ई सेल ये भी बिल्कुल सही है, और के इक्विलिब्रियम इक्वल टू, देखो E naught cell equal to क्या होता है, zero point zero five nine one upon N log ten base K equilibrium, ठीक है। तो आपसे किसकी वैल्यू पूछे, के इक्विलिब्रियम की, तो E naught cell into N और अपॉन नीचे क्या आएगा zero point zero five nine one equal to क्या आएगा log ten base K equilibrium, और के इक्विलिब्रियम इक्वल टू क्या आएगा, के इक्विलिब्रियम इक्वल टू आ जाएगा टेन की power E naught cell into N upon क्या आ जाएगा zero point zero five nine one. तो कौन सा रिलेशन सही होगा, ये भी सही है, यानी ऑल ऑफ दिस, तो fourth option is correct. Next question, question number ten, the standard reduction potential value of three metals यानी एक्स, वाई और जेड, उनके आपको स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल दे रखे हैं। एक्स का कितना दे रखा है पॉइंट फाइव टू, वाई का कितना दे रखा है माइनस का थ्री पॉइंट जीरो थ्री और जेड का कितना दे रखा है माइनस का वन पॉइंट वन एट रिस्पेक्टिवली दे रखा है आपको इनका स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल और रिड्यूसिंग पावर आपको देखनी हो रहा है। तो रिड्यूसिंग पावर प्रोपोर्शनल होता है one upon standard reduction potential, जिसका स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल जितना ज्यादा होगा उसकी रिड्यूसिंग पावर उतनी ही कम होगी। तो ज्यादा किसका है, एक्स का है, तो इसकी रिड्यूसिंग पावर क्या है, सबसे कम होगी, और ये सबसे क्या है, रिडक्शन पोटेंशियल सबसे कम है, तो इसकी रिड्यूसिंग पावर सबसे ज्यादा होगी। तो वाई की सबसे ज्यादा, उसके बाद में जेड और उसके बाद में एक्स। तो कौन सा ऑप्शन है, second option is correct. Next question, Question number 11, consider the cell reaction. ये आपको सेल रिएक्शन दे रखी है और दोनों का रिडक्शन पोटेंशियल दे रखा है और एनोड सेल पूछा है। तो we know that anode cell is equal to क्या होता है, एनोड रिडक्शन कैथोड। कैथोड इसमें क्या कौन है, कॉपर प्लस टू से कॉपर, इसका रिडक्शन हो रहा है तो ये कैथोड है, और एमजी से एमजी प्लस टू इसका ऑक्सीडेशन हो रहा है तो ये एनोड है। तो कैथोड कौन है, कॉपर वाला। और कॉपर का कितना देर का है, पॉइंट थ्री फोर माइनस माइनस का टू पॉइंट थ्री सेवन, इन दोनों को आप ऐड करोगे तो ये प्लस का आएगा टू पॉइंट सेवन वन वोल्ट हो रहा है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, second option is correct. Next question 12, which of the following statement is correct. कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है, E cell and delta G of cell reaction both are extensive property. और आपको पता है ई सेल है वो तो इंटेंसिव प्रॉपर्टी है और डेल्टा जी क्या है, डेल्टा जी है एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी। तो थर्ड ऑप्शन है ई सेल इंटेंसिव प्रॉपर्टी है, डेल्टा जी है वो एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी। तो थर्ड क्या है, एकदम सही है। Next question, unit of electrochemical equivalent, यानी कि जेड की यूनिट क्या होगी, तो डब्ल्यू बराबर क्या होता है, जेड इंटू क्यू, फैराडे का फर्स्ट लॉ। तो जेड इक्वल टू क्या होगा, डब्ल्यू अपॉन क्यू। और वेट की यूनिट क्या होती है, ग्राम, और चार्ज की कुलाम, तो ग्राम पर कुलाम। तो कौन सा ऑप्शन सी होगा, third option is correct. Next question, the highest electrical conductivity of the following aqueous solution is, कौन से एक्वस सॉल्यूशन की जो कंडक्टिविटी है वो हाईएस्ट है। तो इसमें नंबर ऑफ आयंस देखो, सबकी कंसंट्रेशन तो क्या दे रखी है, सेम दे रखी है। Acetic acid C H three C O H, chloroacetic acid C H three C O C L, और ये fluoroacetic acid C H three C O F, और ये है डाईफ्लोरो एसिटिक एसिड, तो C H three C O minus, और इसमें दो फ्लोराइड आयन हो गए, बाकी सब में आयन कितने, दो दो हैं, जबकि इसमें आयन कितने हैं, तीन। तो जिसमें नंबर ऑफ आयन जितनी ज्यादा होंगी उसकी कंडक्टिविटी उतनी ज्यादा होगी। तो कौन सा ऑप्शन होगा, fourth option is correct. Next question, for the chemical reaction, ये केमिकल रिएक्शन दे रखी, ऑर्डर पूछा और मोलिकुलरिटी ऑफ द रिएक्शन पूछी है। तो इसका ऑर्डर क्या होगा, ऑर्डर तो यहाँ से आप चेक कर सकते हो, ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा, वन प्लस वन, इसका ऑर्डर वन है, इसका ऑर्डर वन है, ये ऊपर जाएगा तो माइनस वन, तो ऑर्डर तो क्या हो जाएगा वन। और number of reacting species reaction में कितनी पार्टिसिपेट कर रही है, टू, तो मोलिकुलरिटी तो है टू और ऑर्डर कितना है वन, तो first option is correct. Next question, question number 16, For a zero reaction the plot of concentration versus time is linear with, यानी कि जीरो रिएक्शन में क्या होता है, ए नोड माइनस का ए टी इक्वल टू क्या होता है, के इंटू टी होता है। ये इसका इंटीग्रेटेड रेट एक्सप्रेशन है। और ए टी इक्वल टू मैं क्या लिख सकता हूँ, माइनस का के टी प्लस का क्या आ जाएगा, ए नोड आ जाएगा। तो ये हो गया वाई एक्सिस, तो वाई बराबर एम एक्स प्लस सी। इसका स्लोप क्या आएगा, स्लोप नेगेटिव आएगा और, और इसका कुछ ना कुछ इंटरसेप्ट भी होगा। तो negative slope, negative slope zero intercept गलत है, negative slope and non zero intercept, तो fourth option is correct. Next question 17, if the initial concentration of reactant in the certain reaction is double, initial concentration को डबल कर दिया, the half life period of the reaction is double, तो इसका मतलब ये क्या है, फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन तो हो नहीं सकती, ये क्या है, जीरो ऑर्डर रिएक्शन, क्योंकि जीरो ऑर्डर रिएक्शन का टी हाफ है वो क्या होता है, ए अपॉन टू के हो रहा है। जितनी रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन बढ़ाओगे उतना ही टी हाफ क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। तो कौन सी रिएक्शन होगी, जीरो ऑर्डर रिएक्शन होगी। Next question 18, in the galvanic cell, galvanic cell क्या करता है, गैल्वेनिक सेल ही इलेक्ट्रोकेमिकल सेल है, यही क्या है, इलेक्ट्रोकेमिकल सेल है। इलेक्ट्रोकेमिकल सेल जो क्या करता है, केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा, first option is correct. Next question, ये आपको एक सेल का रिप्रेजेंटेशन दे रखा है जिसका एनोड सेल आपको गिवन है और इसमें इसकी कंसंट्रेशन आपसे पूछी है और ये टोटली डिस्चार्ज हो गया, डिस्चार्ज हो गया तो इसका मतलब वोल्टेज इसका क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, और वोल्टेज जीरो हो जाएगा तो E naught C equal to क्या हो जाएगा, zero point zero five nine one upon N log ten base Z N plus two की कंसंट्रेशन ऊपर और कॉपर प्लस टू की कंसंट्रेशन कहाँ पे आएगी, नीचे आएगी। एन की वैल्यू अपन नंबर ऑफ ट्रांसफर इलेक्ट्रॉन कितने आएंगे, टू आएंगे, और ई नोट सेल आपको कितना देर का, एक पॉइंट एक, और यहाँ पे आएगा zero point zero three equal to क्या आएगा, log ten base Z N plus two की कंसंट्रेशन ऊपर और कॉपर प्लस टू की कंसंट्रेशन नीचे। इसको इससे डिवाइड करो तो one point one upon point zero three equal to आएगा लॉग टेन बेस के इक्विलिब्रियम।
पॉइंट से पॉइंट कैंसिल आउट हो गया, तो ऊपर क्या आएगा one one zero upon three, तो ये ऑलमोस्ट थर्टी सेवन आएगा। तो के इक्विलिब्रियम कितना आएगा, टेन की पावर थर्टी सेवन। तो कौन सा ऑप्शन सही है, second option is correct. Next question, question number twenty, for the reaction, ये आपको रिएक्शन दे रखी है rate of disappearance of H two, यानी कि माइनस का D H two upon D T, ये आपको कितना दे रखा है, वन इंटू टेन की पावर माइनस का फोर दे रखा है। Mole litre inverse second inverse, the rate of appearance of H I, तो इन दोनों में क्या रिलेशन होता है, माइनस का D H two upon D T equal to क्या होगा, one by two D H I upon D T. और इसकी वैल्यू आपको कितनी दे रखी है, वन इंटू टेन की पावर माइनस का फोर, तो ये टू से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो टू इंटू टेन की पावर माइनस फोर ये आ जाएगी एच आई की अपीयरेंस की रेट हो जाएगी। तो second option is correct. Next question twenty one, the rate of a reaction is express, यानी कि आपको रेट ऑफ रिएक्शन दे रखी है और आपसे क्या पूछा है, केमिकल रिएक्शन पूछी है। तो देखो नेगेटिव वाले हमेशा रिएक्टेंट होते हैं, तो ये दोनों क्या है, रिएक्टेंट है, डी और बी क्या है इसमें रिएक्टेंट है, जिसके अंदर डी का कोएफिशिएंट कितना है, थ्री है, और सी और ए प्रोडक्ट है, तो ए और सी क्या है, प्रोडक्ट है। ए का कोएफिशिएंट कितना होगा फोर और सी का कितना होगा टू होगा। तो थ्री डी प्लस बी से four A plus two C, कौन सा ऑप्शन होगा, third option is correct. Next question twenty two, the unit of rate constant and rate of reaction are identical. Rate of reaction की यूनिट है और रेट कांस्टेंट की यूनिट इक्वल किसमें होती है, जीरो ऑर्डर रिएक्शन में। दोनों की यूनिट क्या होती है, सेम होती है। तो first option is correct. Next question number twenty three, the half life of a first order reaction is sixty minute. तो टी हाफ आपको दे रखा है वो सिक्सटी मिनट दे रखा है, इक्वल टू क्या हो जाएगा zero point six nine three upon K. तो के इक्वल टू क्या आ जाएगा zero point six nine three upon क्या आएगा सिक्सटी आ जाएगा। ये के की वैल्यू आ गई। और आपसे नाइन्टी परसेंट पूछा तो टी नाइन्टी कितना होता है, टी नाइन्टी होता है two point three zero three upon K. तो के की वैल्यू यहाँ पे पुट कर दो तो two point three zero three upon नीचे क्या आएगा zero point six nine three into sixty होगा। तो इसको सोल्व करोगे तो कितना आएगा जीरो पॉइंट थ्री आएगा, यानी कि टू हंड्रेड मिनट आ जाएंगे आपके पास। कौन सा ऑप्शन होगा, second option is correct. Next question 24, the standard Gibbs energy for the given cell reaction kilojoule per mole में आपको कैलकुलेट करनी है और सब कुछ दे रखा तो delta G naught equal to minus का N F E cell, minus का लिख दिया एन ट्रांसफर इलेक्ट्रॉन कितने हैं टू, एफ कितना है nine six five double zero coulomb और ई सेल आपको कितना दे रखा है दो वोल्ट और थाउजेंड से इसको क्या कर दो डिवाइड कर दो क्योंकि किलो जूल में आपसे पूछा है। ठीक है, तो इसका आंसर क्या होगा, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल आउट, फाइव और ये हो जाएगा वन नाइन, माइनस का आएगा वन नाइन थ्री जीरो अपॉन नीचे क्या आएगा फाइव, तो माइनस का कितना आएगा थ्री एट्टी फोर के राउंड आएगा। तो कौन सा ऑप्शन होगा, third option is correct. Next question twenty five, which of the following graph is for zero order reaction. तो जीरो ऑर्डर रिएक्शन में देखो x बराबर के टी होता है और टी हाफ है वो प्रपोर्शनल होता है इनिशियल कंसंट्रेशन की, और इसकी जो रेट है d x upon d t वो किसके बराबर होगी, के के बराबर, रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन पे डिपेंड नहीं करेगी। तो देखो पहला भी सही है, टी हाफ है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल ए, एक्स बराबर के टी ये भी सही है, रेट है वो रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन पे डिपेंड नहीं करेगी ये भी सही है, यानी ए बी सी सही है, यानी कि third option is correct. Next question twenty six, using the given graph showing concentration of reactant and product as function of time for the reaction A3 से 3। ये आपको रिएक्शन दे रखी है टी टाइम पे, टी वन टाइम पे इन दोनों की कंसंट्रेशन क्या हो जाएंगी, इक्वल हो जाएंगी। और तो यहाँ पे टी बराबर जीरो टाइम पे इसकी कंसंट्रेशन क्या ले लेता हूँ मैं, वन ले लेता हूँ, इसकी क्या हो जाएगी जीरो। टी बराबर टी वन टाइम पे क्या होगा, ये वन माइनस का एक्स होगा और ये कितना होगा थ्री एक्स होगा। तो एट टी वन टाइम पे क्या होगा, at T one time A three और ए की कंसंट्रेशन क्या हो जाएंगी, इक्वल हो जाएंगी। तो one minus x equal to कितना हो जाएगा थ्री एक्स, तो फोर एक्स बराबर कितना हो जाएगा वन, तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा वन बाई फोर आ जाएगा। इसका मतलब ट्वेंटी फाइव परसेंट रिएक्शन क्या हो चुकी है, कंप्लीट हो चुकी है। तो कितना आ जाएगा T one by four. Next twenty seven, the activation energy of reaction is zero. तो रेट कांस्टेंट के क्या होगा, तो के बराबर क्या होगा ए, ए की पावर माइनस का E A upon R T, ये रिलेशन होता है। ये पूरा का पूरा क्या हो जाएगा फिर जीरो हो जाएगा, टेम्परेचर रहेगा ही नहीं, और के किसके बराबर हो जाएगा, आरएनएस कांस्टेंट के बराबर हो जाएगा। तो it nearly independent of temperature, तो fourth option is correct. Next 28 फॉर द रिएक्शन है if relation between K one K two and K three may be equal to, तो इसकी रेट लिखो आप, तो इसकी रेट क्या आएगी, rate equal to one by two minus का D N S three upon D T equal to क्या आएगा, माइनस का D N two upon D T equal to क्या आएगा, ये प्लस आएगा क्योंकि प्रोडक्ट है, और ये प्लस आएगा one by three D H two upon D T. ये आपको देखो कितना दे रखा है, के वन दे रखा है, तो वन बाई टू के वन आ जाएगा इक्वल टू क्या आ जाएगा, D N two upon D T क्या आ जाएगा, के टू आ जाएगा, और one by three D H two upon D T क्या आ जाएगा, के थ्री आ जाएगा। अब इसको सिंप्लीफाई करना है तो आप इसको क्या करो, सिक्स से मल्टीप्लाई कर दो, सिक्स से मल्टीप्लाई करोगे तो ये कितना आ जाएगा, थ्री के वन आ जाएगा, और ये सिक्स के टू आ जाएगा, और ये टू के थ्री आ जाएगा। ऐसा ऑप्शन कोई है नहीं दे, तो अपन क्या करते हैं इसको टू से डिवाइड कर देते हैं। टू से डिवाइड करोगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन आ जाएगा। ठीक है, next question 29, for a reaction time of 75% reaction thrice of the time of 50% reaction. एक अभिक्रिया के लिए 75% अभिक्रिया का समय 50% अभिक्रिया के समय का 3 गुना है, तो अभिक्रिया की कोटि क्या होगी। सिंपल सी बात है, जीरो रिएक्शन में क्या होता है, टी थ्री बाई फोर है वो वन पॉइंट फाइव टाइम्स होता है किसका, टी हाफ का। और फर्स्ट ऑर्डर में क्या होता है, टू टाइम्स होता है किसका, टी हाफ का। और थर्ड ऑर्डर में क्या है, थ्री टाइम्स होगा किसका, टी हाफ का। तो ये जीरो ऑर्डर रिएक्शन होगी, ये फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन होगी, ये सेकंड ऑर्डर रिएक्शन होगी। तो करेक्ट ऑप्शन कौन सा है, थर्ड है, यानी सेकंड ऑर्डर रिएक्शन होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ तो क्वेश्चन नंबर थर्टी क्या है, एक रिएक्शन दे रखी है ए से to B plus C, the rate is given by, ये रेट आपको गिवन दे रखी है, द ऑर्डर ऑफ रिएक्शन। तो ए के रिस्पेक्ट में ऑर्डर ऑफ रिएक्शन क्या है, फर्स्ट है, और बी के रिस्पेक्ट में ऑर्डर ऑफ रिएक्शन क्या है, सेकंड है। तो ओवरऑल ऑर्डर ऑफ रिएक्शन क्या हो जाएगा, थर्ड। तो first option is correct. Next question 31, in the reaction the threshold energy is equal to, threshold energy क्या होती है, ये कोई रिएक्शन एनर्जी प्रोफाइल डायग्राम है, ये है नॉर्मल एनर्जी ऑफ रिएक्टेंट, ये रिएक्टेंट की एनर्जी है एच आर यहाँ से यहाँ तक की, और ये है फॉरवर्ड डायरेक्शन की एक्टिवेशन एनर्जी, ये फॉरवर्ड, तो यहाँ से यहाँ तक की एनर्जी क्या है, ये फॉरवर्ड, और ये रिएक्टेंट की एवरेज एनर्जी, और यहाँ से यहाँ तक की एनर्जी को आप क्या करोगे, थ्रेशोल्ड एनर्जी। तो E threshold energy equal to क्या हो जाएगा, एक्टिवेशन एनर्जी फॉरवर्ड डायरेक्शन की plus average energy of reactant, ये रिएक्टेंट की क्या हो जाएगी, एवरेज एनर्जी हो जाएगी। ठीक है, तो option number first is correct. Next question 32, for a reaction A से बी एक्टिवेशन एनर्जी दे रखी है 10 किलो जूल, डेल्टा एस दे रखे 5 किलो जूल हो रहा है। ठीक है, तो इसका मतलब ये रिएक्शन क्या एंडोथर्मिक रिएक्शन, ये कौन सी रिएक्शन है, एंडोथर्मिक रिएक्शन है। तो आपको एनर्जी प्रोफाइल डायग्राम देखना है एंडोथर्मिक रिएक्शन। तो इसके अंदर देखो ये एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, ई ए फॉरवर्ड कम है, ई ए बैकवर्ड क्या है, ज्यादा है। ये है आपकी endothermic reaction. Endothermic reaction E A forward इसका ज्यादा है और इसका ई ए बैकवर्ड क्या है, कम है, और यहाँ से यहाँ तक का और तो डेल्टा एच इक्वल टू क्या होता है, ई ए फॉरवर्ड माइनस का ई ए बैकवर्ड। तो देखो ये एनर्जी ज्यादा है, ये एनर्जी कम है, तो डेल्टा एच का साइन क्या आएगा, पॉजिटिव, और डेल्टा एच का साइन पॉजिटिव ही आपको दे रखा है, तो यानी एंडोथर्मिक रिएक्शन है। तो second option is correct. First क्या हो जाएगी, एक्सोथर्मिक रिएक्शन हो जाएगी, उष्माक्षेपी अभिक्रिया। Next question, question number 33, which of the following is not affected the value of rate constant. Rate constant K है वो किस पे डिपेंड करेगा, रेट कांस्टेंट के है वो डिपेंड करेगा टेम्परेचर पे, nature of reactant, nature of reactant और कैटालिस्ट पे ये क्या करेगा, डिपेंड करेगा, बाकी किसी पे डिपेंड नहीं करेगा। रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन से इंडिपेंडेंट रहता है। तो पहला ऑप्शन हो गया जिससे आप ये डिपेंड नहीं करेगा, एक दाब में चेंज होने से ये चेंज नहीं होगा। तो ओनली ए एंड सी में आप चेंज करोगे तो रेट कांस्टेंट क्या रहेगा, अनअफेक्टेड रहेगा। तो fourth option is correct. Next question 34, correct relation for first order reaction. First order reaction के लिए करेक्ट रिलेशन क्या होगा, T seventy five percent, T seventy five percent है फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन में, वो क्या होता है, 2 टाइम्स होता है किसका, टी हाफ का। तो पहला तो क्या हो गया आपका इसमें इनकरेक्ट हो गया, सेवेंटी टी सेवन बाई एट, इसको टी सेवन बाई एट बोल दो या T eighty seven, T eighty seven point five बोल दो, तो ये क्या होगा two point three zero three upon K log ten base A upon A upon eight आ जाएगा, तो एट कहाँ पे चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा। तो two point three zero three upon K log ten base eight, और लॉग टेन बेस एट को क्या लिख सकते हो, टू की पावर थ्री, थ्री कहाँ पे आ जाएगा, इधर आगे आ जाएगा, तो three into two point three zero three log ten base two की value zero point three zero one zero upon K, ये क्या हो जाएगा, टी हाफ हो जाएगा। तो टी सेवन बाई एट है वो थ्री टाइम्स होता है किसका, टी हाफ का। तो सेकंड सही हो गया। अब अपन देखते हैं थर्ड ऑप्शन, टी 99.9%, तो ये क्या होगा, two point three zero three upon K log ten base A upon 99.9% reaction complete हो गई, तो कितनी रही, 0.1%, तो 0.1 ए अपॉन नीचे क्या आ जाएगा, 100 आ जाएगा, पॉइंट कटाओगे तो कितना आ जाएगा, 1000, तो ये क्या आ जाएगा, two point three zero three upon K log ten base thousand, thousand को क्या लिख सकते हैं, टेन की पावर थ्री लिख सकते हैं, तो थ्री कहाँ पे आ जाएगा, आगे आ जाएगा, तो three into two point three zero three upon K, ये आपके पास क्या आ जाएगा, टी 99.9% आ जाएगा। और टी नाइन्टी नाइन और टी हाफ में क्या रिलेशन होता है, तो टी नाइन्टी नाइन पॉइंट नाइन ये आपके पास आ गया three into two point three zero three upon K, और टी फिफ्टी परसेंट क्या होता है, point six nine three upon K, K से क्या हो गया, कैंसिल आउट, इसका इसमें कितनी बार आ जाएगा, पॉइंट थ्री टाइम्स आएगा, तो ऊपर आ जाएगा थर्टी और नीचे आएगा थ्री, तो कितना आ जाएगा, टेन टाइम्स हो जाएगा। तो टी नाइन्टी नाइन पॉइंट नाइन वो टेन टाइम्स है किसका, टी हाफ का, तो सी भी सही है, यानी कि बी और सी क्या है, करेक्ट ऑप्शन है। टी एवरेज क्या होता है, टी एवरेज होता है one point four four into T half का, तो second option is correct. Next question 35, if the initial concentration of reactant A दे रही है, half life rate of the reaction of nth order is inversely proportional to <clears throat> nth order reaction के लिए जो टी हाफ है वो प्रोपोर्शनल क्या होगा, ए की पावर एन माइनस का वन हो रहा है। इनवर्सली प्रोपोर्शनल पूछा है व्युत्क्रमानुपाती, तो किसके होगा, ए की पावर एन माइनस का वन, यानी first option is correct. Next question 36, in the rusting of iron which of the following cell reaction occurs at the cathode. Cathode पे कौन सी रिएक्शन होगी, थर्ड रिएक्शन होगी। तो ये एनोड और कैथोड पे जो रिएक्शन हो रही है वो आपको अच्छे से लर्न होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन Thirty seven, copper containing Ag and Au as a impurities is purified by electrolysis, the cathode and anode are used. तो एनोड लेते हैं, उसके अंदर अपन इलेक्ट्रोलाइसिस ऑफ कॉपर सल्फेट करते हैं, जो प्यूरिफिकेशन करते हैं, जिसके अंदर एनोड इम्प्योर कॉपर का लेते हैं। एनोड तो क्या लोगे, इम्प्योर कॉपर, और कैथोड किसका लेंगे, प्योर कॉपर का लेंगे। कैथोड लेंगे अपन प्योर कॉपर का। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, second option is correct. Next question 38, which of the following will increase the voltage of cell which following cell reaction. ये सेल रिएक्शन दे रखी है, इसका वोल्टेज इंक्रीज कैसे होगा, तो ई सेल इक्वल टू क्या आ जाएगा, ई नोड सेल माइनस का 0.0591 अपॉन एन लॉग 10 बेस, ऊपर क्या आएगा एस एन प्लस टू की कंसंट्रेशन अक्वस में और नीचे ए जी प्लस अक्वस की कंसंट्रेशन का स्क्वायर हो। तो ये ई सेल इंक्रीज कब हो सकता है, जब आप ए जी प्लस एन की कंसंट्रेशन बढ़ाओगे तो ये वैल्यू क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। ये वैल्यू कम होगी तो ई सेल क्या होगा, बढ़ेगा। और तो ए जी प्लस एन की सांद्रता बढ़ाने पर ई सेल क्या होगा, बढ़ेगा, बाकी इन दो से अफेक्टेड नहीं होगा। और एस एन प्लस टू की कंसंट्रेशन आप बढ़ाओगे तो ये वैल्यू बढ़ती जाएगी तो ई सेल क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। लेकिन आपसे तो क्या पूछा है, ई सेल किसके अंदर बढ़ेगा, तो इसमें जब आप ए जी प्लस एन की कंसंट्रेशन को इंक्रीज करोगे तो ई सेल क्या होगा, इंक्रीज होगा। Next question 39, galvanise iron sheet are coated with, यानी कि आयरन पे किसकी कोटिंग करते हैं, जिंक की कोटिंग करते हैं ताकि उसका कोरोजन नहीं हो। तो जिंक मेटल की कोटिंग है वो क्या करेंगे, इस आयरन की शीट पे करेंगे, जिसको क्या बोलते हैं, गैल्वनीकृत आयरन शीट। तो third option is correct. Next question 40, EMF of cell, cell का ये ईएमएफ आपको दे रखा है और आपको ई नोट सेल दे रखा है दोनों का। तो पहले ई नोट सेल निकाल लो। E naught cell equal to क्या होता है, ई नोट कैथोड, कैथोड यहाँ पे क्या है, गोल्ड है, और इसका आपको रिडक्शन पोटेंशियल कितना दे रखा है, 1.50 माइनस एनोड क्या दे रखा है, निकल प्लस टू से निकल, ये कितना है, माइनस का 0.25, तो ये कितना देगी आपको 1.75 वोल्ट होता है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, थर्ड ऑप्शन इज करेक्ट, क्योंकि इसके अंदर E cell equal to E naught cell, इसके नेट अपॉन रिएक्शन लिखेंगे नेट सेट माइनस का 0.0591 अपॉन एन की जगह कितना जाएगा, 6 आ जाएगा। ट्रांसफर इलेक्ट्रॉन कितने हैं, 6, लॉग 10 बेस ऊपर किसकी कंसंट्रेशन आएगी, निकल की, तो निकल प्लस टू की कंसंट्रेशन की पावर कितनी आ जाएगी, थ्री, और नीचे ए यू प्लस थ्री की कंसंट्रेशन का स्क्वायर हो जाएगा। लेकिन दोनों की कंसंट्रेशन कितनी देर की है, one point zero M, one point zero M दे रखी है। तो ओवरऑल लॉग टेन बेस वन क्या हो जाएगा, जीरो, तो ये जीरो हो जाएगा, तो ई सेल किसके इक्वल हो जाएगा, एनोड सेल के इक्वल हो जाएगा। तो फोर्टी में third option is correct. Next question forty one, saturated solution of potassium nitrate is used to make salt bridge. <clears throat> Salt bridge में क्या करते हैं अपन, <clears throat> सॉल्ट ब्रिज में अपन पोटेशियम नाइट्रेट का संतृप्त विलयन लेते हैं और इसके अंदर क्या होते हैं, इन दोनों की मोबिलिटी क्या रहती है, सेम रहती है। जिस स्पीड से के प्लस एन मूव कर रहा है उसी स्पीड से क्या करेगा, नाइट्रेट आयन मूव करेगा। तो velocities of both K plus and nitrate ion are nearly the same. तो third option is correct. Next question forty two, for the cell delta G is negative. तो आपको सेल का रिप्रेजेंटेशन जो दे रखा है उससे पता लग जाएगा कि ये कंसंट्रेशन सेल है, क्योंकि एनोड और कैथोड एक ही मेटल के बने होते हैं, तो और सेम मेटल के बने होते हैं तो इनका एनोड सेल क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो ई सेल इक्वल टू मैं लिख सकता हूँ माइनस का zero point zero five nine one upon N transfer electron कितने हैं, टू लॉग टेन बेस, ऊपर आएगा सी वन और नीचे क्या आएगा, सी टू आएगा। अब आपको क्वेश्चन पूछा डेल्टा जी नेगेटिव होना चाहिए, तो डेल्टा जी इक्वल टू क्या होता है, माइनस का एन एफ ई सेल। ये नेगेटिव कब हो सकता है, जब ई सेल पॉजिटिव हो, और ये पॉजिटिव कब होगा, जब आपका सी वन अगर ज्यादा होगा सी टू, तो ये ई सेल नेगेटिव हो जाएगा। तो सी टू अगर बड़ा होगा किससे, सी वन से, तब जाके ई सेल पॉजिटिव होगा और डेल्टा जी क्या होगा, नेगेटिव होगा। तो third option is correct. Next question forty three, the given plot represent the variation of the concentration of a reactant R with time for different reaction first and second, the respective order of the reaction. Reaction का ऑर्डर पूछा है, तो ये रिएक्शन और रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन और टाइम के साथ ग्राफ दे रखा है, इसका मतलब ये जीरो ऑर्डर रिएक्शन है, ठीक है। और ये रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन लॉग की फॉर्म में दे रखी है टाइम, तो ये तो क्या है, एनोड माइनस का ए टी इक्वल टू क्या होता है, के टी, और ए टी इक्वल टू क्या हो जाएगा, माइनस का के टी और माइनस का प्लस का हो जाएगा एनोड। तो इसका ये है जीरो रिएक्शन के लिए, और इसका स्लोप नेगेटिव तो ग्राफ ऐसा आएगा, और इसके अंदर लॉग आर और टाइम के बीच में ग्राफ प्लॉट किया गया है, तो इसके अंदर भी कैसा आएगा आपको पता है, K T upon two point three zero three four first order reaction, Log A minus log ten base A minus का एक्स। तो ये आपको कहाँ पे लेना, वाई एक्सिस पे और टाइम एक्स एक्सिस। तो इसमें भी स्लोप क्या आ जाएगा, इसको आप इधर लेके आओगे, इसको उधर लेके जाओगे तो इसमें भी स्लोप क्या आ जाएगा, नेगेटिव आ जाएगा। इसका मतलब पहला तो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है और दूसरा जीरो ऑर्डर रिएक्शन है, तो fourth option is correct. Next question 44, anode cell दे रखा है इस रिएक्शन का 2.7 वोल्ट और रिएक्शन को देखो रिवर्स कर रखा है। एनोड सेल को अगर आप किसी भी रिएक्शन को किसी कोफिशिएंट से मल्टीप्लाई करते हो तो इसकी एनोड सेल पे कोई इफेक्ट नहीं होता है क्योंकि ये इंटेंसिव प्रॉपर्टी है। लेकिन रिएक्शन को आपने उल्टा कर दिया तो इसमें तो क्या हो रहा था, इसमें तो रिडक्शन हो रहा था और इसमें क्या हो रहा है, इसमें ऑक्सीडेशन हो रहा है, है ना। तो इसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल लेंगे तो साइन चेंज होगा। रिएक्शन को उल्टा करोगे तो उसका साइन चेंज हो जाएगा क्योंकि रिडक्शन ऑक्सीडेशन एक दूसरे के रिवर्स प्रोसेस है। तो इसका अगर 2.7 है तो इसका क्या हो जाएगा, माइनस का 2.7 हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, third option is correct. Question number 45, in an electrolytic cell of, ये आपको इलेक्ट्रोलाइटिक सेल दे रखा है, when current is pass the concentration of silver nitrate solution. इसमें देखो सिल्वर नाइट्रेट का सॉल्यूशन ले रखा है, AgNO3 का सॉल्यूशन ले रखा है और इसमें जो एनोड और कैथोड हैं ये एक ही मेटल के ले रखे हैं, किसके, सिल्वर के। और इसमें जो एनोड है वो तो इम्प्योर सिल्वर का ले रखा है, कैथोड क्या ले रखा है, प्योर सिल्वर का ले रखा है। तो यहाँ से जितना Ag plus ion solution में आएगा उतना ही Ag plus ion इस कैथोड पे जाके डिपॉजिट हो जाएगा, तो इसकी कंसंट्रेशन में कोई चेंज नहीं होगा, तो remain same. Question number 46, if 9.65 coulomb of electricity is passed through a solution of silver nitrate, the amount of silver deposited, यानी कि सिल्वर की कितनी अमाउंट डिपॉजिट होगी, तो आपको चार्ज दे रखा कितना, 9.65 कूलाम। अमाउंट पूछिए तो W upon equivalent weight equal to Q upon 96500, ये फैराडे का फर्स्ट लॉ है। तो अमाउंट कितनी पूछी ये आपसे पूछी है, W आपसे पूछा है, और सिल्वर का जो इक्विवेलेंट वेट कितना होता है 108 अपॉन 1 इक्वल टू क्या आएगा 9.65 अपॉन 96500, तो पॉइंट उठाओगे दो जीरो और आ जाएंगे, इससे कैंसिल आउट हो गया, तो W बराबर कितना आ जाएगा 108 इंटू टेन की पावर माइनस का 4, तो ये आ जाएगा 10.8 और माइनस थ्री को मैं क्या लिख सकता हूँ मिलीग्राम, 10.8 मिलीग्राम आ जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, first option is correct. Next question 47, the oxidation potential of a hydrogen electrode is this.
तो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल ई ऑक्सीडेशन, पहले तो आप ऑक्सीडेशन की रिएक्शन लिखो, तो एच टू गैस किसमें कन्वर्ट होगी, two H plus aqueous plus two electron, ठीक है। तो ई सेल इक्वल टू क्या हो जाएगा, एनोड सेल तो जीरो हो जाएगा, माइनस का zero point zero five nine one upon two log ten base H plus ion की कंसंट्रेशन का स्क्वायर अपॉन नीचे क्या आएगा, पी एच टू आ जाएगा। और H plus आयन की कंसंट्रेशन कितनी दे रखी है वो पी एच से आप डिटरमाइन करोगे। पी एच अगर टेन दे रखी है तो H plus आयन की कंसंट्रेशन क्या होगी, टेन की पावर माइनस का टेन होगी। तो ये वैल्यू कहाँ पे पुट करो, इस जगह पुट कर दो। तो ई सेल इक्वल टू क्या हो जाएगा, माइनस का जीरो पॉइंट जीरो थ्री या zero point zero five nine one by two ले लो आप, इंटू लॉग टेन बेस क्या आएगा, टेन की पावर माइनस का टेन का क्या आ जाएगा, स्क्वायर आ जाएगा। और पी एच टू कितना दे रखा आपको, वन ए टी एम दे रखा, तो इससे कोई अफेक्टेड नहीं होगा। तो ये टेन की पावर माइनस का ट्वेंटी हो गया, तो ये कितना होगा, माइनस का zero point zero five nine one upon two, और ये माइनस का ट्वेंटी कहाँ पे आ जाएगा, नीचे आ जाएगा, आगे आ जाएगा, ठीक है। और ये क्या आ जाएगा, लॉग टेन बेस टेन, और लॉग टेन बेस टेन की वैल्यू क्या होती है, वन होती है। तो माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस दो से दो कैंसिल आउट हो गया, तो zero point zero five nine one into ten, तो ये कितना आ जाएगा, जीरो पॉइंट फाइव नाइन वन आ जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, third option is correct. Next question 48, the standard EMF of cell having reaction involving two electron change is found to be, यानी आपको, आपको दे रखा है E naught cell at 25 degree Celsius कितना है, पॉइंट टू नाइन फाइव वोल्ट, और नंबर ऑफ ट्रांसफर इलेक्ट्रॉन कितने दे रखे हैं, टू दे रखे हैं। और आपसे इक्विलिब्रियम कांस्टेंट पूछा, तो हम रिलेशन जानते हैं, E naught cell equal to क्या हो जाएगा, zero point zero five nine one upon two log ten base के इक्विलिब्रियम। और ई नॉट सेल कितना दे रखा है, पॉइंट टू नाइन फाइव दे रखा है, और इसको इससे डिवाइड करोगे तो point zero two nine five log ten base के इक्विलिब्रियम। इसको इसके अंदर डिवाइड करो तो क्या आएगा, पॉइंट टू नाइन फाइव, तो ये कितना आएगा, टेन आएगा। तो लॉग टेन बेस के इक्विलिब्रियम इक्वल टू कितना आएगा, टेन। तो के इक्विलिब्रियम इक्वल टू क्या हो जाएगा, टेन की पावर टेन हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही है, third option is correct. Next question 49 नर्न्स्ट इक्वेशन आपको ये दे रखी है, कौन सा रिलेशन सही नहीं है, इनकरेक्ट रिलेशन पूछा है, क्यू बराबर क्यू सी, ये एट इक्विलिब्रियम पे होता है। एट इक्विलिब्रियम पे क्या होगा, एट इक्विलिब्रियम पे डेल्टा जी जीरो होगा, तो आपका ई सेल भी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है ना। और ई सेल जीरो हो जाएगा तो नर्न्स्ट इक्वेशन क्या हो जाएगा, E naught cell equal to क्या हो जाएगा, R T upon N F log E base K equilibrium हो जाएगा, ठीक है। ई सेल जीरो हो जाएगा, ये भी सही है। और के सी इक्वल टू क्या हो जाएगा, N F E naught cell upon R T, और इधर क्या आ जाएगा ई की पावर, और इधर क्या आ जाएगा के सी आ जाएगा। तो फोर्थ भी सही है और सेकंड भी सही है। फर्स्ट ऑप्शन है वो क्या हो गया, इनकरेक्ट हो गया, क्योंकि ई सेल क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, लेकिन आगे वाली चीज जीरो नहीं होगी। Next question 50, how much Faraday current is required to complete electrolysis of 90 gram H2O? 90 gram H2O के अंदर मोल कितने होंगे, वाटर के 5 मोल होंगे, तो इसमें मोल कितने हो जाएंगे, 5 हो जाएंगे, राइट। कितने चार्ज की रिक्वायरमेंट होगी और, तो H2O, ये H2 plus half O2 में क्या हो जाएगा, ब्रेक हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे माइनस टू है, यहाँ पे जीरो है, तो number of transfer electron N equal to क्या हो जाएगा, 2 हो जाएगा। तो चार्ज कितना आएगा, charge mole into N factor, mole कितना है 5 इंटू 2 कितना हो गया, 10 फैराडे हो गया। तो कौन सा ऑप्शन सी होगा, first option is correct. Next question, हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर है 51, the slope of the line of the graph log के और 1 अपॉइंट टी के बीच में ग्राफ प्लॉट किया है और आपको एक्टिवेशन एनर्जी पूछी है। तो लॉग के इक्वल टू क्या होता है, लॉग ए माइनस का E A upon 2.303 R into T, ये इसका स्लोप हो गया E A upon 2.303 R, और आपको स्लोप दे रखा है E A upon 2.303 R, और ये किसके इक्वल दे रखा है, माइनस का माइनस माइनस तो कैंसिल आउट हो जाएगा, इधर भी माइनस है इधर भी माइनस है, 5000 के बराबर दे रखा है। तो ई ए इक्वल टू क्या हो जाएगा, 2.303 आर की वैल्यू क्या लोगे, 8.314 इंटू 5000, डिवाइड क्या करना पड़ेगा 1000 से, ताकि इसको किलो जूल में अपन कन्वर्ट कर लें। तो ये इसकी वैल्यू कितनी होती है, 19.14, 19.14 को 5 से मल्टीप्लाई करोगे तो 95 किलो जूल पर मोल आ जाएगा, यानी कि first option is correct. Next question, 52, select the intermediate in the following reaction. Intermediate क्या होता है, देखो पहले रिएक्शन का जो प्रोडक्ट है वो दूसरी रिएक्शन का क्या है, रिएक्टेंट हो गया, तो ये क्या हो गया, ओ है जो यहाँ पे क्या है, इंटरमीडिएट है, तो second option is correct. Next question 53, reaction two A plus B two से two A B given the following observation data, rate law आपको बताना है। तो सबसे पहले आप क्या करोगे, फर्स्ट को सेकंड से आप डिवाइड करो, ये तो इक्वेशन फर्स्ट मान लो और ये इक्वेशन सेकंड मान लो, और रेट इक्वल टू क्या लिखोगे कि ए की पावर एक्स और बी टू की पावर कितनी है, वाई है। तो पहले मैं रेट कितनी दे रही है, वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस का फोर इक्वल टू के ए की कंसंट्रेशन कितनी है, पॉइंट फाइव की पावर एक्स और बी की कंसंट्रेशन पॉइंट फाइव की पावर वाई। ये इक्वेशन क्या होगी, फर्स्ट होगी। सेकंड क्या दे रही है, three point two, three point two into ten की पावर माइनस का फोर इक्वल टू के ए की कंसंट्रेशन कितनी है, पॉइंट फाइव की पावर एक्स और वन पॉइंट जीरो की पावर वाई। ये इक्वेशन क्या होगी, सेकंड होगी। फर्स्ट में क्या करो, सेकंड से डिवाइड करते हो तो ये क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा। इधर क्या आ जाएगा, वन बाई टू आ जाएगा, इधर वन बाई टू और इधर कितना आ जाएगा, वन बाई टू की पावर वाई। तो वाई की वैल्यू क्या आ जाएगी, वन आ जाएगी। ऐसे आप एक्स की वैल्यू फाइंड आउट कर लोगे तो इधर क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। इसको कैंसिल आउट करोगे तो इधर आ जाएगा वन और वन बराबर क्या आ जाएगा, वन बाई टू की पावर एक्स। तो एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो कौन सा रिलेशन आ गया, first relation is correct. Next question 54, the rate law for the reaction. इसका रेट लॉ आपको गिवन है तो इससे आपको पता लग जाएगा कि ये सेकंड ऑर्डर रिएक्शन है। The concentration of reactant B is double, keeping the concentration of A constant, the value of rate constant. तो रेट कांस्टेंट की वैल्यू रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन पर डिपेंड करती नहीं है, तो क्या रहेंगी, सेम रहेगी, कोई चेंज नहीं होगी। Next question 55, a first order reaction is 50% complete in this time, how much time would it take for 100% completion? आपको पता है जो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है वो कभी भी 100% कंप्लीट नहीं होती है, 100% उसको कंप्लीट होने के लिए इनफाइनाइट टाइम का समय लगता है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, fourth option is correct. Next question 56, which of the following statement is not correct of the catalyst? The catalyst the forward and backward reaction to the same extent, यानी कि यह अग्र तथा पश्च अभिक्रिया को समान दर से उत्प्रेरित करता है, बिल्कुल सही है। सेकंड है it alters delta G of the reaction, यह अभिक्रिया के डेल्टा जी को परिवर्तित करता है, बिल्कुल भी परिवर्तित नहीं करता है। इसका मतलब कौन सा स्टेटमेंट गलत है? दूसरा। Third, it is the substance that does not change the equilibrium constant of a reaction, बिल्कुल सही है। Fourth, it provide an alternate mechanism by reducing activation energy between reactant and product, fourth भी बिल्कुल सही है। तो सेकंड है वो क्या है? गलत है। Next question, next question number 57, unit of rate constant K। तो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए रेट कांस्टेंट के की यूनिट क्या होती है? सेकंड इनवर्स। और ये तो होती है फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन। और जीरो ऑर्डर रिएक्शन के लिए अगर अपन बात करें, जीरो ऑर्डर रिएक्शन के लिए तो रेट कांस्टेंट के की यूनिट क्या होती है? मोलरिटी की पावर वन माइनस का एन और सेकंड इनवर्स, और एन की वैल्यू जीरो पुट करें अपन तो के इक्वल टू क्या हो जाएगा? मोलरिटी सेकंड इनवर्स हो जाएगा। तो second inverse molarity second inverse, यानी first option is correct. Next question 58, the rate equation for the reaction 2A plus B C C is found to be this. The correct statement in the relation of the reaction, यानी ये सेकंड ऑर्डर की रिएक्शन है। किस ऑर्डर की है? सेकंड ऑर्डर, सेकंड ऑर्डर की। और सेकंड ऑर्डर के लिए रेट कांस्टेंट के की यूनिट क्या होती है? मोलरिटी की पावर माइनस वन सेकंड इनवर्स। पहला तो गलत हो गया। टी हाफ इज कांस्टेंट, और इसका टी हाफ क्या होता है सेकंड रिएक्शन का? Inversely proportional to initial concentration of reactant. तो सेकंड भी क्या हो गया? गलत हो गया। Third, the rate of formation of C, तो इसके लिए अपन सी के लिए रेट ऑफ फॉर्मेशन क्या हो जाएगा? D C upon D T equal to क्या हो गया? The rate of formation of C is twice the rate of disappearance of A, rate of disappearance of A, और ये हो जाएगा वन बाई टू। तो rate of formation of C is half of the rate of disappearance of A, तो थर्ड भी गलत हो गया। The value of K is independent of the initial concentration of reactant A and B, वो फोर्थ है वो इसके अंदर सही स्टेटमेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन 58, 59, ये आपको रिएक्शन दे रखी है rate of disappearance of A related to the rate of appearance of B, ये आपको इन दोनों का एक्सप्रेशन निकालना है। तो इसकी रेट आप लिखोगे तो रेट इक्वल टू क्या आएगा? माइनस का two D A upon D T equal to क्या आएगा? One by two D B upon D T. Two को इधर मल्टीप्लाई करो तो क्या आ जाएगा, माइनस का D A upon D T equal to क्या आ जाएगा, one by four D B upon D T. तो कौन सा ऑप्शन सी होगा, first option is correct. Next question 60, according to the Arrhenius equation the rate constant K and energy of the activation of the reaction are related to. तो इसके लिए क्या रिलेशन है, K equal to A E की पावर माइनस का E A upon R T. तो ऐसा कौन सा रिलेशन है, ऐसा थर्ड रिलेशन है, तो थर्ड ऑप्शन इज करेक्ट। तो पेपर काफी एग्जाम ओरिएंटेड था, काफी सिंपल था। आई होप आपका अच्छा होगा। थैंक यू सो मच। जय CLC.